हेलो दोस्तों, निफ्टी और Bank Nifty Analysis का इस video पे मैं as per Elliott wave theory ये दिखाऊंगा कि कल और आने वाले एक दो दिन के अंदर मार्केट कौन से हिसाब पे जा सकते हैं, क्या हो सकते हैं, इसका इंपॉर्टेंट लेवल्स। तो चलिए शुरू करते हैं आज का एनालिसिस। इससे पहले मैंने जैसे कि आप लोगों को ये निफ्टी का और Bank Nifty का भी टू our का टाइम फ्रेम दिखा के ये बोला था कि इधर एज पर इचिमोकू भी आप अगर देखना चाहेंगे, Ichimoku is a trend following indicator. तो इधर ये जो किजुन लाइन है इसके नीचे मार्केट को क्लोजिंग देना है किसी कैंडल को प्रॉपरली। तो इसके नीचे जब तक मार्केट क्लोजिंग नहीं दे रहे हैं तो ये जो भी वेव हो रहे हैं, जिसको मैं अभी बोल रहा हूँ कि ये वन टू थ्री फोर फाइव है, तो ये जो फिफ्थ वेव की बात मैं कर रहा हूँ वो जाते ही जा रहे हैं। तो ऑब्वियसली आप में से बहुत सारे लोग एक प्रॉब्लम हो रहे हैं, आप लोगों को जो मैं आप लोग मुझे चार्ट सेंड कर रहे हैं मैं देख पा रहा हूँ टेलीग्राम पे, व्हाट्सएप पे, कि इधर से आप लोग पुट बाय करने का कोशिश कर रहे हैं। तो मैं इधर ये बोलना चाहूंगा कि अगर मेरी बात करें तो नहीं, मैं इधर से कोई बाइंग भी नहीं कर रहा हूं, इवन सेलिंग भी कोई डायरेक्शनली नहीं कर रहा हूं, ना ही कोई पुट बाइंग ना ही कोई कॉल सेलिंग। उसके पीछे कारण है क्योंकि as per Elliott wave theory normally ये वन टू थ्री फोर के बाद जब फिफ्थ वेव इतना लार्ज होती है, यानी कि एक्सटेंड करने का कोशिश कर रहे हैं ये फिफ्थ वेव, तो ये अगर फिफ्थ वेव एक्सटेंड कर रहे हैं जो नॉर्मली नहीं होते हैं, तब आप लोग अगर इधर से एग्जैक्ट टॉप कैचिंग करने का कोशिश कर रहे हैं तो इधर तीन वेव पे टॉप कैचिंग किया जा सकते हैं, प्राइस, पैटर्न एंड टाइम। और उसके साथ साथ आप जो डिफरेंट इंडिकेटर को आप ले सकते हैं। तो ये जो डिफरेंट इंडिकेटर है, चलिए ये मैं दिखाता हूँ। पहली बात है ये इचिमोकू वाइज जो मैंने बोला कि ये थोड़ा लेट कॉन्फर्मेशन देते हैं, बट इधर भी कॉन्फर्मेशन आपको मिलते हैं और ये कॉन्फर्मेशन फेक होने का चांस बहुत ही कम होते हैं क्योंकि ये थोड़ा लेट मिलते हैं। तो Ichimoku wise there is no such confirmation कि इधर से मार्केट अभी के लिए बियरिश बन ही गए हैं, ऐसा कोई कॉन्फर्मेशन नहीं है। अभी भी मार्केट इधर से थोड़ा आप जा सकते हैं। दूसरा एक कॉन्फर्मेशन जो है वो होगा इस आरएसआई के माध्यम से। नॉर्मली क्या होते हैं कि ये जो फिफ्थ वेव पे मोमेंटम कम होते हैं, तो ये फिफ्थ वेव के अंदर अगर मैं मान भी लूं कि ये वन टू थ्री ये जो है ये मे भी आपका एक फोर्थ वेव हो गए हैं, ये ए बी सी करके ये थर्ड है, ये फोर्थ है, एंड then ये जो फिफ्थ वेव के लिए मार्केट अभी जा रहे हैं, तो अगर ये फिफ्थ वेव ऐसे खत्म भी होगा तो ये थर्ड एंड फिफ्थ के अंदर भी बात करें या फिर जो भी इधर वेव हो रहे हैं उसके बीच में आपको दिखेगा कि वॉल्यूम जो है ये धीरे धीरे कम होते जा रहे हैं, या फिर ये जो आरएसआई वाइज भी अगर आप देखेंगे तो इधर एक डाइवर्जेंस दिख रहे हैं, यानी कि ये जो मोमेंटम जब मार्केट आप जा रहा था ये भी आप जा रहा था, बट अभी मार्केट आप जा रहे हैं मोमेंटम कम हो रहे हैं, यानी कि ये सिग्नल दे रहे हैं कि इधर से अगर मार्केट में कोई शार्प और कोई फ्रेश बाइंग ना आए, I repeat, कोई शार्प और फ्रेश बाइंग अगर ना आए, यानी कि एक शार्प कैंडल जो एक बहुत ही बुलिश डे अगर आपको ना दिखे, फ्रेश बाइंग ना हो जाए, तब ये जो है ये इधर से एक रिवर्सल ही दिखाएगा। ओके, ये होने का चांसेस ज़्यादा है। ये निफ्टी का और बैंक निफ्टी पर भी मोर और लेस सेम ही है। टू आवर का टाइम फ्रेम पे मैं दिखा रहा हूँ। तो अभी चलिए सेम चीज़ को पंद्रह मिनट और पाँच मिनट पर भी देखने का कोशिश करते हैं। तो ये है निफ्टी का पंद्रह मिनट का चार्ट। इधर अगर आप देखेंगे तो ये जो इचिमोकू है, ये इधर से ये जो शार्प राइज दिया था उसके बाद से ये जो किजुन लाइन है इसके नीचे आ गए हैं। तो अब इधर मैटर ये होते हैं कि इचिमोकू का एक ही प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम इन द सेंस कि जो रिटेलर्स हैं, जो नया नया मार्केट में टेक्निकल एनालिसिस सीख रहे हैं, उन लोगों के लिए ये प्रॉब्लम होते हैं कि टू आवर का टाइम फ्रेम पे ये जो है किजुन लाइन, ये जो बेस लाइन या किजुन लाइन बोलते हैं, ये किजुन लाइन के ऊपर मार्केट अभी है, लेकिन पंद्रह मिनट पे ये जो है ये ब्रीच कर गए हैं। तो इसका मतलब आप लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। तो इधर मैं बोलना चाहूंगा कि कंफ्यूजन का कोई बात ही नहीं है। इधर एक ही चीज हो रहे हैं कि मार्केट जो है ये वन टू थ्री फोर करके मे बी कोई छोटा टाइम फ्रेम का ये कोई फिफ्थ कंप्लीट करने का कोशिश कर रहे हैं, कोई ना कोई एक सब डिग्री का। तो इसीलिए ये जो है ये लगातार इसके नीचे आ रहे हैं, या ये जो किजुन लाइन है इसको ये लगातार पेनिट्रेट कर रहे हैं, ब्रीच कर रहे हैं। ओके, तो ये स्मॉलर टाइम फ्रेम का है और जब भी ये किजुन लाइन को लगातार ये ब्रीच कर रहे हैं तो ऑब्वियसली आप लोगों का काम यही है कि ये पंद्रह मिनट पे, यानी कि पंद्रह मिनट का भरोसे आप लोग कोई इसको स्विंग ट्रेड ना करके कोई बड़ा टाइम फ्रेम का भरोसे ही स्विंग ट्रेड करे अगर करना है तो पंद्रह मिनट के भरोसे आपको इंट्राडे करना है, क्योंकि ये इंट्राडे के लिए ही बस एक मूवमेंट जो है ये दिखा पा रहे हैं। और मार्केट जो है जब इधर से जब आ रहा था तब देखिए ये किजुन लाइन से लगातार टच हो रहा था, मार्केट आप जा रहा था, बट इधर वो मोमेंटम नहीं है। और जब मोमेंटम नहीं है तो ऑब्वियसली आपको इसको इंट्राडे के लिए इस्तेमाल करना है, ना कि स्विंग ट्रेडिंग के लिए। लेकिन जब इधर मोमेंटम अच्छा खासा था तो इस जगह के करीब करीब आप लोग इसको स्विंग ट्रेडिंग के लिए भी इस्तेमाल कर पाएंगे, बट इधर ये स्विंग ट्रेडिंग के लिए और सही नहीं है। तो अभी चलिए इसका फाइव मिनट और वन मिनट का चार्ट पर भी चलते हैं और सेम चीज देखेंगे बैंक निफ्टी पर भी। तो अभी हम आ गए निफ्टी का फाइव मिनट का चार्ट पे। जैसे कि मैं बड़ा टाइम फ्रेम पे दिखा के बोल रहा हूँ, चाहे निफ्टी हो या बैंक निफ्टी, मार्केट जो है अभी एक फिफ्थ वेव के आसपास है, यानी कि एक मैच्योरिटी के आसपास है। तो ओबियसली इधर जो होने का चांस ज्यादा है, जैसे कि मैं बोल रहा था कि डाइवर्जेंस बड़ा टाइम फ्रेम पे, छोटा टाइम फ्रेम यानी कि फाइव मिनट पर, चाहे निफ्टी पे देखिए या इसके बाद बैंक निफ्टी पर भी दिखाऊंगा तो उधर भी आपको दिखेगा, इधर भी डाइवर्जेंस दिख रहे हैं। ये दो टाइप का डाइवर्जेंस मैं दिखा रहा हूँ। एक है ये आरएसआई वाला, यानी कि मार्केट जो है इस स्विंग को ब्रेक करके और अपसाइड जा रहे हैं। ये जो है आरएसआई जो बोल रहे हैं कि ये इधर से जितना मार्केट अपसाइड पे जा रहे हैं, ये इधर ओवरऑल ये जो हाई इस मार्केट ने बनाए हैं आरएसआई पे, जब मार्केट अपसाइड जा रहा था उसको ये ब्रेक नहीं कर पाए हैं, राइट। तो जब मार्केट मतलब ये प्राइस हायर हाई ऐसा करके स्विंग्स को ब्रेक करते हुए जा रहे हैं और आरएसआई जो है ये धीरे धीरे ऐसा कर रहे हैं या फिर ऐसा कर रहे हैं, यानी कि और नीचे जा रहे हैं, तो इसको आप क्या बोलेंगे? इसको आप एक ही चीज बोल सकते हैं, यह है प्राइस एंड मोमेंटम का बीच का डाइवर्जेंस। तो ये जो डाइवर्जेंस है ये छोटा टाइम फ्रेम पे दिखना स्टार्ट हो गए हैं, तो इसीलिए इधर से ओवरनाइट कोई कॉल बाइंग करके रख देना, मे बी मार्केट सपोज की थोड़ा ऊपर चले भी गया तब भी I will say कि ये सही नहीं है, क्योंकि मार्केट पे आप कभी-कभी सही एनालिसिस करने के बाद भी लॉस पे क्लोजिंग करते हैं और कभी-कभी गलत एनालिसिस के बाद भी आप लोग प्रॉफिटेबल बन जाते हैं, राइट। तो इसीलिए आपको ये नहीं करना है कि मार्केट जो है ये इधर से जो रूल है जो मैं खुद फॉलो करता हूँ वो ये है कि मार्केट अगर कोई वन टू थ्री फोर के बाद ये फिफ्थ वेव के अंदर मुझे लग रहे हैं तो मैं उधर से कॉल बाइंग बिल्कुल भी नहीं करूंगा, that's it. तो इधर से ये कॉल बाइंग मैं भी इंटरडे के लिए ठीक है बट ओवरनाइट के लिए सही नहीं है। तो अभी सेम चीज जो है ये आपको बैंक निफ्टी पर भी दिखाऊं, बट उससे पहले इचिमोकू वाइज भी आप लोग अगर देखना चाहेंगे कि ये निफ्टी का फाइव मिनट का चार्ट पे इचिमोकू वाइज जो है ये आज पूरा दिन क्या किया, मार्केट जो है ये इसके नीचे आया, then इधर गया, कुछ काइंड ऑफ एन एबीसी बनाया, फिर इधर सपोर्ट लिया, then ये इधर ही पूरा दिन गुजर दिया। तो चलिए सेम चीज देखेंगे बैंक निफ्टी पे हो रहे हैं कि नहीं। तो ये है निफ्टी बैंक का फाइव मिनट्स का चार्ट है। तो इधर I think आपको दिख रहे हैं कि इधर भी आरएसआई वाइज जो है इधर से मार्केट ये स्लाइटली धीरे धीरे अपसाइड जा रहे हैं, बट आरएसआई जो है ये दिखा रहे हैं कि इधर एक डाइवर्जेंस है, मोमेंटम वाइज डाइवर्जेंस है। अगर इधर से देखेंगे तो ये जो है ये कुछ वॉल्यूम इधर आया था, बट उसके बाद से वॉल्यूम वाइज भी मतलब वॉल्यूम भी कम होने लगे हैं। तो मार्केट अप जा रहे हैं, वॉल्यूम डाउन जा रहे हैं, तो ये भी एक डाइवर्जेंस है, चाहे वॉल्यूम वाइज बोले, आरएसआई वाइज बोले, डाइवर्जेंस है। और बड़ा टाइम फ्रेम दिखाकर एज पर एलियट वेव तो मैंने बोल भी चुका हूं कि इधर मार्केट क्या कर रहे हैं कि मार्केट लुक्स लाइक कि ये फिफ्थ वेव जो है ये कंप्लीट कर चुके हैं या फिर उसके एकदम करीब करीब है। तो इधर मार्केट क्या कर रहे हैं आप देखिए, इधर से जब भी ये रेड लाइन के ऊपर मार्केट है, इधर टच कर रहे हैं, ऊपर जा रहे हैं, तो ये बेस लाइन जो है या किजुन लाइन ये किसी तरीके से इसको होल्ड करके रखे हैं। और कभी-कभी ये जो है इसको ब्रीच करने के बाद ये क्लाउड से थोड़ा सपोर्ट ले रहे हैं, यानी कि इधर ओवरऑल चाहे निफ्टी पे देखिए, बैंक निफ्टी पे, this is not in a good shape, ये आपको सपोर्ट नहीं देगा। तो इधर इसने अल्टीमेटली वही किया, इधर मार्केट ने नीचे चले आए, इसको ब्रीच किया। तो इधर आप लोगों का मन में एक सवाल होगा कि इधर भी तो इसने ब्रीच किया था सर, राइट? हाँ, तो इधर भी इसने ब्रीच किया, तो आप इधर क्यों मैं शॉर्टिंग ना करूं और इधर क्यों मैं शॉर्टिंग करूं, मतलब इधर से मैं क्यों सेल करूं और इधर से मैं सेल क्यों ना करूं, राइट। तो ये जो ब्लू लाइन है जिसको टेंकन बोलते हैं, ये टेंकन को छोड़ के आप कोई आसान सा नाम ले लीजिए। तो ये जो है ये टेंकन है और ये जो है ये कीजून लाइन है, ये रेड लाइन, ठीक है, और इस ब्लू लाइन को बोलते हैं टेंकन। तो ये जो टी और के है इसका क्रॉसओवर इधर हो रहा है कि नहीं देखना पड़ेगा। जैसे कि इधर इसने मार्केट ने आपको इधर ही सेल नहीं करना है, मार्केट आए हैं इस क्लाउड से भी सपोर्ट ले रहे हैं, हो सकते हैं मार्केट और ऊपर चले जाए। तो इधर आपको एक ही चीज करना है कि इधर मार्केट ने एक ग्रीन कैंडल बनाया, उसके बाद मार्केट ने क्या किया, ये जो ब्लू लाइन है ये इधर से और थोड़ा नीचे चले आए।
और ये एक बहुत ही परफेक्ट सेटअप था। इधर इधर मार्केट ने किया कि एक रेड कैंडल बनाया, ये जो रेड जो लाइन है इसके करीब करीब पे, ओके। तो इधर मार्केट ने क्या किया, इधर मार्केट ने बस इतना ही किया कि इधर से मे बी सम काइंड ऑफ ये वन बनाए हैं, देन ये kind of an A B C करके टू बनाते हैं। मोस्टली जो होते हैं, अगर आप वन मिनट पे जाकर देखेंगे तो सेम ही दिखेगा। देन ये थ्री के लिए आते हैं या फिर ए बी सी के लिए हो, या ये अगर वन है टू है तो ये थ्री के बाद ये फोर के लिए हो तो ये फिफ्थ के लिए आएगा। तो इधर मार्किंग चाहे जो भी हो, मैं आपको एक ट्रेड सेटअप दिखा रहा हूँ कि इधर दिस इज गुड कि ये जो है ये टेंकन लाइन ये किजुन लाइन के नीचे आ चुके हैं, ओवरऑल एक डाइवर्जेंस दिख चुके हैं और ये जो भी लाइन जो बहुत देर से प्रोटेक्ट कर रहा था उसके नीचे मार्केट आ गए हैं और इधर क्लाउड से सपोर्ट लेने के बाद भी एक बड़ा रेड कैंडल बन रहे हैं। तो इधर जो मैं करूंगा ये होगा मेरा एक प्रॉपर सेलिंग एरिया, ठीक है, ये कैंडल को देखने के बाद। और ये जो रेड लाइन है, इस रेड लाइन जो किजुन लाइन में बोल रहा हूँ उससे थोड़ा सा ऊपर पे क्लोजिंग बेसिस पे होगा, थोड़ा सा ही ऊपर पे क्लोजिंग बेसिस पे होगा मेरा इनवैलिडेशन लेवल, दैट्स इट. उसके बाद से ये जो भी मार्केट ने किया it is very much fine. तो ऐसे करके मैं मार्केट को ओवरऑल देखने का कोशिश कर रहा था आज पूरा दिन। और आखिरी पे चलिए देखते हैं कि इधर मार्केट में आज मैंने कौन सा पोजीशन लिया, उससे प्रॉफिट हुआ कि लॉस हुआ। और जब भी मार्केट ये फिफ्थ वेव पे चलते हैं तो इधर अगर मैं श्योर नहीं हूं तो मैं ये वन टू थ्री फोर के बाद ये फिफ्थ पे अभी चल रहे हैं मुझे लग रहे हैं, तो if I am not directionally buying और सेलिंग, चाहे कॉल को मैं सेल भी नहीं कर रहा हूं डायरेक्शनली या फिर पुट को मैं बाई भी नहीं कर रहा हूं डायरेक्शनली, तो मैं कर क्या रहा हूं चलिए वो देखते हैं। तो इधर मैंने जो किया है ये जो है ये बस दो लॉट का मैंने किए हैं, इधर जो मार्जिन वगैरह है ये दिखा रहे हैं। तो इधर बाद में मार्केट ने क्या किया, आई थिंक आपको दिख भी रहा होगा कि इधर मैंने क्या किया था शुरू में, ये जो 44,000 है और ये जो है 42,600, इस दोनों को मैंने किया था सेल, यानी कि मैंने बस एक स्ट्रैंगल जो बोलते हैं उसको मैंने क्रिएट किया था। और बाद में ये जो है जितना मार्केट अप साइड पे जब गया तो मैंने पुट साइड का ये जो सेलिंग है इधर से निकल के और भी जो है थोड़ा और कोई पास का कोई एक मैंने सेलिंग किया था, ये 42,900 जो मुझे अभी के लिए थोड़ा लॉस दे रहे हैं। तो ऐसा कर करके मैंने मार्केट को एग्जीक्यूट करने का कोशिश किया और ओवरऑल जो मेरा ट्रेड है उसको एक बैलेंस्ड रखने का कोशिश किया, क्योंकि बाय द डे एंड ये मुझे अच्छा खासा प्रॉफिट देकर जा सकते हैं। जो इधर आपको दिख भी रहे हैं कि मार्केट कल अगर इधर चले भी आएगा या इधर चले आएगा, लगभग एक परसेंट के आसपास अगर खुल भी जाएगा तब भी कोई इशू नहीं, मुझे प्रॉफिट ही ये देगा। और अप साइड पे गया तो इधर बहुत ही कम लॉस है जिसको मैं बाय थर्सडे शायद छोटा मोटा ही सही लेकिन प्रॉफिट पे रह सकता हूँ। और मार्केट अगर कल इधर या थोड़ा इधर उधर खोल भी गया तब भी ये मुझे अच्छा खासा प्रॉफिट देगा। अगर किसी कारण मार्केट ने बहुत बड़ा गैप डाउन किया तब जाकर ये मुझे अच्छा खासा लॉस दे सकते हैं, जो अभी के लिए लाइकली नहीं लग रहे हैं। और मैक्सिमम प्रॉफिट एंड लॉस जो सिनारियो है वो यही है, और वो भी पुट साइड का लॉस की बात अगर करें तो, तो दैट्स इट. तो ये है ओवरऑल मेरा ट्रेड।
और ये जो है ये छोटा मोटा प्रॉफिट हो रहा है क्योंकि इधर इसके लिए जो कैपिटल का जरूरत है ये भी कम ही है। तो इधर मैंने क्या किया, दिन का आखिरी पे ये सब जो था इसमें से ये जो लॉस था, देखिए इधर जो भी था ये प्रॉफिट वाला जो भी है, ये 400 का प्रॉफिट, 800 का प्रॉफिट, 400, 350 का प्रॉफिट, ये 840 का प्रॉफिट, तो ये सब जो है मैंने प्रॉफिट्स को बुक किया और ये जो लॉस है इसको मैंने रन करने के लिए छोड़ दिया विथ ए प्रॉपर हेज। ये एटीन्थ मई का, ये बाकी सब कुछ है इलेवेंथ मई का, बट ये एटीन्थ मई का एक हेज लगा के मैंने इसको छोड़ दिया दिन का आखिरी पे। तो इधर क्या होगा, आइदर मार्केट इधर उधर थोड़ा रुक जाएगा या थोड़ा इधर उधर करेगा, तो ये लॉस जो है इसको मैं अगर किसी कारण जीरो पे ला सकता हूँ तो क्या होगा, इधर से मैं ऑलरेडी जो भी बुक किया हूँ ये सब पॉजिटिव पे है, प्रॉफिट पे है, तो ये अगर जीरो पे आ जाएगा तो मेरा ओवरऑल ट्रेड जो है ये मुझे अच्छा खासा प्रॉफिट दे जाएगा। जो मेरा 1 लाख का कैपिटल पे अगर आप देखेंगे तो अभी के लिए लगभग 1% के आसपास प्रॉफिट हो रहा है, तो ये थोड़ा और ज़्यादा 2-3% दे कर ही जाएगा, वो भी वीकली पे, जो कि हमारा मंथली का 10% का टारगेट से आई थिंक ज़्यादा ही होगा। तो आई होप कि आप लोगों को मैं समझा पाया हूँ कि इधर मैं क्या कर रहा हूँ। अगर फिर भी कोई क्वारी है, आप लोगों को इसके बारे में थोड़ा कोई जानकारी चाहिए तो ऑब्वियसली आप लोग मुझसे पूछ सकते हैं, मैं ऑब्वियसली आप लोगों के साथ शेयर करने का कोशिश करूंगा। तो अभी के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर।